दोस्तों, बालों के झड़ने से परेशान हैं, बाल उम्र से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो आज आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जो आपके बालों को जड़ से काला बनाएगी, साथ ही साथ गंजेपन की समस्या भी दूर होगी, आपका हेयर फॉल भी रुकेगा। बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही आसान रेमेडी है, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेगा और बहुत ही सस्ती चीज़ है। तो यहाँ पर हमने लिया है दोस्तों हरा धनिया, कोरिएंडर लीफ, मात्र पाँच रुपए की ही ये धनिया की पत्ती है। तो आपको भी कोरिएंडर लीफ लेना है, इसके स्टेम को आपको अलग नहीं करना है, पत्ती और स्टेम दोनों का ही इस्तेमाल करना है। सबसे पहले यहाँ पर मैंने कोरिएंडर लीफ को बहुत अच्छी तरह से पानी से धो लिया है, दो से तीन बार इसे आप वॉश कर लें, उसके बाद आप इसका इस्तेमाल करें। तो धनिए को साफ भी कर लें, कुछ अगर ख़राब पत्तियां हैं तो उन्हें अलग करें। इसके बाद आपको इसे छोटे टुकड़ों में काट लेना है, ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका बढ़िया अच्छा फाइन पेस्ट बना लेना है। इसके बाद हम निकालेंगे कोरिएंडर लीफ का जूस। हरा धनिया का जो रस होता है दोस्तों, ये आपके बालों की सारी केयर करेगा, गंजेपन की समस्या को दूर करेगा, बाल जड़ से मजबूत होंगे, पतले बाल मोटे घने होंगे, बालों में शाइन ऐड करेगा, बाल आपके बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले होंगे। मेरे कहने से एक बार आप लोग इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलने वाला है। हरे धनिए के रस को दोस्तों आपको लगाकर कम से कम 30 मिनट्स तक ज़रूर रखना है। उसके बाद सादे पानी से हेयर वॉश करें, शैम्पू का इस्तेमाल सेम डे बिल्कुल भी ना करें, नेक्स्ट डे आप शैम्पू का इस्तेमाल करें। हरे धनिए की पत्तियों में, हरे धनिए के रस में बहुत सारे विटामिन होते हैं जो हमारे बालों को न्यूट्रिशन देते हैं, जिससे हमारे बालों की ग्रोथ दुगनी तेज़ी से होती है और बालों की लंबाई बढ़ना स्टार्ट होती है, बालों में घनापन आएगा और कालापन आएगा। दूसरी पत्ती जो कि हम यहाँ पर ले रहे हैं वो है मीठे नीम की पत्तियां, जिसे कि हम लोग करी लीव्स भी कहते हैं, कढ़ी पत्ता भी कहते हैं। गुणों का भंडार है दोस्तों। करी लीव्स में कुछ ऐसे डार्कनिंग एजेंट होते हैं जो कि आपके बालों को नेचुरल तरीके से काला रंग देते हैं। भरपूर मात्रा में करी लीव्स में प्रोटीन होता है, एमिनो एसिड होते हैं जो कि बालों की ग्रोथ को फास्ट करते हैं। कमज़ोर बालों में भी जान डाल देती है करी लीव्स। बीटा कैरोटीन होता है जो कि बालों के लिए बहुत ही आवश्यक है। बालों की जड़ें मजबूत होंगी, आपका हेयर फॉल रुकेगा और साथ ही साथ नए बाल उगना स्टार्ट होंगे। दोनों पत्तियों को अच्छी तरह से धोना है, उसके बाद आपको इन्हें सबको मिलाकर बढ़िया अच्छा ग्राइंड करना है, फाइन पेस्ट बनाना है। छानने के बाद आपको इसके जूस का इस्तेमाल करना है। दोनों चीज़ें बहुत ही सस्ती होती हैं। करी लीव्स भी आपको बहुत ही आसानी से किसी भी सब्जी मार्केट में मिल जाएगी, या फिर कहीं पर पौधा लगा है तो आप लोग ले सकते हैं, या फिर आप लोग अपने घर पर भी करी लीव्स का पौधा ज़रूर लगाएं। किसी भी नर्सरी से आप इसका छोटा प्लांट ला सकते हैं। खाने में भी इसका इस्तेमाल करें और बालों में लगाने के लिए भी इस्तेमाल करें।
खाने के स्वाद को बढ़ाने के साथ ही साथ हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है करी लीव्स। आप चाहें तो इसकी दो पत्तियों को सुबह ऐसे ही चबा चबा कर खा लें। आप स्टार्ट करें खाना, आपको खुद को अंतर महसूस होगा। एक सप्ताह के अंदर ही आपका हेयर फॉल रुक जाएगा और बालों में बहुत ही बढ़िया घनापन आएगा। तो नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे ना दोस्तों तो लंबे समय तक बाल आपके हेल्दी रहेंगे, बालों में अच्छा घनापन भी आएगा और बाल काले होंगे। तो इस तरह से करी लीव्स को मैं इसकी स्टेम में से अलग करती जा रही हूँ और इसे भी मैंने बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। सप्ताह में एक बार इस रेमेडी का इस्तेमाल ज़रूर करें अगर आप बालों को काला करना चाहते हैं, घना करना चाहते हैं और बालों को लंबा करना चाहते हैं। आपके हेयर सेल को बहुत अच्छा नरिशमेंट मिलेगा, जिससे कि जड़ें मजबूत होंगी और जब बालों की जड़ें मजबूत होंगी तो अपने आप ही हेयर फॉल रुक जाएगा। तो इस तरह से करी लीव्स को अलग कर लिया है मैंने। दोस्तों, हम सोचते हैं कि हम बालों पर तेल लगा लेते हैं और तेल के द्वारा हमारे बालों की जड़ों को सारी चीज़ें मिल जाती हैं, परंतु केवल ऑयल के द्वारा आपके बालों को वो न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा दोस्तों जो कि ये रेमेडी देगी। बहुत ही बढ़िया ये घरेलू नुस्खा है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें दोस्तों, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो मैंने अपने आप पर भी ट्राई किया है, क्योंकि एक उम्र के बाद हेयर फॉल ज़्यादा होने लगता है, कुछ-कुछ बाल सफ़ेद दिखने लग जाते हैं। अगर आप इसे लगाएंगे ना तो हेयर डाई की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। कभी भी बालों को काला करने के लिए केमिकल वाले हेयर डाई का इस्तेमाल ना करें। सारे के सारे बाल हमारे सफ़ेद हो जाते हैं और फिर हमारी मजबूरी हो जाती है कि केमिकल डाई का हम लोग इस्तेमाल करें। हमेशा नेचुरल रेमेडी का इस्तेमाल करें और आप खुद भी इस्तेमाल करेंगे ना, उसके बाद आप मुझे कमेंट करेंगे कि मेरा हेयर फॉल रुक गया, इतना ज़्यादा इफेक्टिव है। दो करी लीव्स को ज़रूर खाना स्टार्ट करें। तो यहाँ पर मैंने दोनों पत्तियों को साफ़ कर लिया है, हरे धनिए को थोड़ा काट लिया है। और बालों का खूबसूरत होना भी ज़रूरी है दोस्तों। बाल सुंदर होते हैं तो हमारी खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं। और बालों का लंबा करने का ये जो नुस्खा है दोस्तों, ये इतना ज़्यादा कारगर है कि आपको इसका पहले बार के इस्तेमाल से ही कमाल का रिजल्ट मिलेगा। इस पैक को लगाएंगे, इसके रस को लगाएंगे दोस्तों, तो आपका स्कैल्प जो है, सिर की त्वचा है, वो भी हेल्दी रहेगी, डेड स्किन को भी आसानी से रिमूव करेगा हरा धनिया और कढ़ी पत्ते का रस। आपके स्कैल्प के पीएच लेवल को मेंटेन करेगा, जिससे कि हमारा स्कैल्प अच्छा रहेगा, हेल्दी रहेगा। स्कैल्प का हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है। गुड हेयर हेल्थ को मेंटेन करेगा और साथ ही साथ आपके बालों को मॉइस्चराइज करेगा। कढ़ी पत्ता में अपना नेचुरल तेल होता है दोस्तों, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और इसमें आपको अलग से ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने यहाँ पर धनिया की क्वांटिटी ज़्यादा ली है और करी लीव्स की क्वांटिटी मैंने आधी ली है। मीठे नीम की पत्तियों में जो अपना खुद का ऑयल होता है दोस्तों, वही आपके बालों के लिए पर्याप्त है। परंतु यदि आपके बाल बहुत ज़्यादा सूखे हैं, ड्राई हैं, आप चाहें तो यहाँ पर एक चम्मच कैस्टर ऑयल मिला सकते हैं, यदि बहुत ज़्यादा ड्राई है तो। और ऑयली बाल हैं आपके तो आपको ऑयल मिलाने की ज़रूरत नहीं है। मीठे नीम का तेल ही काफ़ी है आपके बालों के लिए। बहुत अच्छी तरह से दबा दबा कर छान लें। इसे पीसते समय दोस्तों आपको पानी नहीं मिलाना है। अगर पीसने में बहुत ज़्यादा परेशानी है तो केवल एक चम्मच पानी मिलाएं। कोरिएंडर लीव्स ताज़ी लेंगे ना दोस्तों, फ्रेश लेंगे ना, दोनों पत्तियां अगर ताज़ी ताज़ी लेंगे तो इनमें अपने आप में बहुत अच्छा जूस होता है, जूसी होती हैं, ये रस होता है, तो आपको पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ग्राइंड करते समय। अब आप चाहें तो एक कॉटन बॉल की मदद से लगा सकते हैं, आप चाहें तो अपनी उंगलियों की मदद से, फिंगर टिप्स की मदद से इसे लगा सकते हैं। बालों की जड़ों पर लगाना है, जो बचेगा उसे बालों की लंबाई पर लगाना है। यदि बालों की लंबाई ज़्यादा है दोस्तों तो आप इस जूस को थोड़ा ज़्यादा बना सकते हैं, और बाल अगर थो-, थोड़े छोटे हैं दोस्तों तो आप इतना जूस काफ़ी है आपके बालों की जड़ों के लिए। आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ज़रूर ट्राई करें। सफ़ेद बाल की समस्या जड़ से हल होगी। बढ़िया अच्छा जड़ में लगाएं, फिर उसके बाद बालों की लंबाई पर लगाएं। जितनी अच्छी केयर करेंगे ना दोस्तों, बाल आपके लंबे समय तक हेल्दी रहेंगे। और हमें ज़रूर अपनी केयर करना चाहिए, अपने स्किन की, अपने बालों की ज़रूर केयर करना चाहिए। वीक में एक बार तो इतना टाइम ज़रूर रखें कि कोई भी हेयर मास्क लगाएं, या जो आज मैंने आज शेयर की है रेमेडी ज़रूर लगाएं। आपको इसके अलावा कोई हेयर मास्क लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और सप्ताह में दो बार बालों में तेल लगाएं। तेल ज़रूर लगाना चाहिए, परंतु केवल तेल से बालों को वो पोषण नहीं मिलेगा जो कि इस रेमेडी से मिलेगा। वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। हल्के हाथों से मसाज करें, फिर हेयर वॉश कर सकते हैं।